हम आपके साथ एक टॉपिक शेयर कर रहे हैं कि आपकी डिलीवरी हो चुकी है, अजवाइन भिगोना जो है आप भूल चुके हैं। तो अब न डिलीवरी के बाद अजवाइन किस तरीके से बनाया जाए, उसका मेजरमेंट क्या है, उसका तरीका क्या है और उसको किस तरीके से खाना चाहिए। तो ये एक मेरी यूट्यूब फ्रेंड हैं, उन्होंने मेरे पास एक क्वेश्चन भेजा है। हालाँकि क्वेश्चन दो चार दिन लेट हो चुका है, मैं थोड़ा सा बिजी थी, जो है मेहमान आए हुए थे घर में, तो उसके लिए सॉरी। तो आज हम आपको उसी टॉपिक के विषय में पूरा बता रहे हैं। तो Rekha Narayan women and baby care channel में बहुत बहुत स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे, बहुत स्वस्थ होंगे। ऐसी ही नई नई जानकारियाँ पाने के लिए जो भी चैनल पर नए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाएँ ताकि सबसे पहले जो है नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं, देखते हैं वीडियो में खो जाते हैं और फिर उसको जब वीडियो पूरी हो जाती है तो वीडियो को स्किप कर देते हैं, आगे चले जाते हैं। तो इसलिए आप सभी पहले ही सब्सक्राइब कीजिए थोड़ी देर देखने के बाद अगर आपको पसंद आती है वीडियो, और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, आज हम बता रहे हैं कि अगर आपकी डिलीवरी हो चुकी है और आप अजवाइन जो है भिगोना सातवें महीने में भूल गए हैं, तो अक्सर जो है नौवें महीने की शुरुआत में भी हम भिगोना बताते हैं कि सातवें में या नौवें में, आठवें में नहीं भिगोनी चाहिए। लेकिन अगर वो पूरी तरह से ही भूल चुके हैं, उनकी डिलीवरी हो चुकी है, तो अब वो अजवाइन को किस तरीके से बनाएं। अजवाइन बनाने का एक बहुत आसान तरीका है कि माना आपने एक किलो अजवाइन ले ली, और मैं आपको मेजरमेंट के हिसाब से बताती हूँ। अगर आपको कम बनानी है तो उस मेजरमेंट को आप मेजरमेंट को आप फॉलो कीजिए और उसी तरीके से आप कम या ज़्यादा बना सकते हैं आपके खाने के अनुसार। इस समय गर्मियाँ हैं लेकिन नुकसान आपको बिल्कुल नहीं देगी, क्योंकि डिलीवरी के बाद अजवाइन चाहे गर्मी में खाएँ सर्दी में खाएँ नुकसान नहीं देती है। बहुत ज़्यादा ओवर खाने से आपको नुकसान नहीं देगी, लेकिन बच्चे को हल्के हल्के लाल दाने हो जाएंगे। तो इसलिए जो आप अजवाइन खाएँ तो वो थोड़ा सा आ, कम ही मात्रा में खाएं, यानी एक ही टाइम खाएं मॉर्निंग में। तो उसके लिए आपको बनाना क्या है, आपने एक किलो अजवाइन थोड़ा सा आ, कम ही मात्रा में खाएं, यानी एक ही टाइम खाएं मॉर्निंग में। तो उसके लिए आपको बनाना क्या है, आपने एक किलो अजवाइन ली, उसको आपने अच्छे से साफ़ करके पीस लिया। उसके बाद आपने उसमें एक किलो घी लिया और उस घी में आपने उस अजवाइन को भून लिया। जब हल्का, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, पाँच या छः मिनट आप उसको भूनें। जब वो भुन जाए, फिर वो ठंडा हो जाए तो उसमें डब आ, तो फ्रेंड्स जो मेजरमेंट है वो मैं आपको बता रही हूँ कि आपको एक किलो अजवाइन लेनी है, एक किलो आटा लेना है और एक किलो घी लेना है। उसके साथ जितनी आप अजवाइन ले रहे हैं, यानी एक किलो ले रहे हैं तो एक किलो की डबल जो अजवाइन है यानी दो किलो बूरा आपको लेना है। तो ये तो हो गया आपका मेजरमेंट, यानी एक किलो अजवाइन, एक किलो घी, एक किलो आटा और जो है दो किलो बूरा, ये आपका हो गया। उसके अलावा जो अगर आप उसमें ड्राई फ्रूट कुछ डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, नहीं अजवाइन में ड्राई फ्रूट की कोई ज़रूरत नहीं होती, वो वैसे ही अपने आप में एक मेडिसिन है और बहुत अच्छा काम करती है।
क्योंकि जो अजवाइन है वो उसकी तासीर इतनी गर्म होती है, जो भी आपके जो पेट में गंदगी है, इस समय जो सफाई होती है जिसको छटाव बोलते हैं, वो जो छटाव होता है वो पूरी तरह से अजवाइन कर देती है। जितना डिलीवरी का पूरा नौ महीने का या डिलीवरी के टाइम का जो दर्द है वो पूरा जो है अजवाइन पूरा खींच लेती है, आपको पूरी तरह से स्वस्थ बना देती है। जैसे आप पहले थे वैसे ही आप पूरी तरह से हो जाते हैं। अगर किसी को बॉडी पेन रहता है या किसी को गैस वगैरह की प्रॉब्लम रहती है तो अजवाइन के ज़रिए आप उसको ठीक कर सकते हैं। तो जो तो जो आज हम बता रहे हैं बनाने का तरीका क्या है, सबसे पहले आप घी थोड़े से घी में जितना अजवाइन आटे में घी लगे उतने बहुत अच्छे से आप उसको भून लीजिए। जब आटा अच्छे से भून जाए, आप थोड़ा सा घी बचा कर रखिए, बाकी पूरे को जो है आटे में आप डालकर और अच्छे से आटे को भून लीजिए। जब आटा पूरी तरह पिंक हो जाए और पूरा सिक जाए तब आप उसको गैस को बंद कर दीजिए और दूसरी तरफ आप अजवाइन को साफ़ करके और उसको मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिए। जब आटा जो पूरी तरह से भुन जाए और गर्म हो उसी समय उसमें अजवाइन डाल दीजिए और फिर उसको गैस आपकी बंद है लेकिन जो घी और जो आटा है वो पूरी तरह से गर्म होगा तो जो उसकी गर्माइश होगी उसी में जो है पूरी तरह से अजवाइन अपने आप भुन जाएगी पिसी हुई। तो आप उसमें पूरी अजवाइन अच्छे से जो है भून लीजिए। उसके बाद जब अजवाइन आपकी हल्की ठंडी हो गई तो आप जो है उसमें पूरा बूरा मिला दीजिए और उसको बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए। अगर आप चाहते हैं लड्डू बनाना तो आप लड्डू भी बना दीजिए, लगभग इतना बड़ा लड्डू होना चाहिए। और अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसे ही सूखी खाएंगे, खुली हुई खाएंगे, तो आप एक कटोरी भरकर रोज़ जो है आप उसको खा सकते हैं। तो ये बहुत बेनिफिट देगी। जो बनाने का तरीका है इसका यही एक तरीका बचता है कि अजवाइन जो है आप पूरी तरह से इस तरीके से बनाएं। लेकिन आपको मैं एक सलाह और दूंगी कि इसमें पूरी तरह से आयरन जाए तो इसमें दो जो कील हैं, अच्छी बड़ी वाली आप कील ले लीजिए लोहे की, और जो कील हैं आप उसको बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, पुरानी नहीं होनी चाहिए, जंग लगी हुई नहीं होनी चाहिए, उसके अंदर डाल दीजिए। हालांकि अजवाइन पूरी मेडिसिन है लेकिन उसमें आयरन जो है, आयरन की कमी जो अक्सर महिलाओं में हो जाती है डिलीवरी के बाद, तो वो पूरा आयरन जो है आपको मिल जाएगा। तो, तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। तो आपको आज की जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं और बताएं कि आपने किस तरीके से अजवाइन को बनाया, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। अगर आप कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you.